हिंगनघाट तालुका के दारोड़ा नजीक के खरडी बारडी रेती घाट में कल पुलिस विभाग द्वारा रेती माफिया विरुद्ध बड़ी कार्रवाई की गई। ये कार्रवाई पुलिस विभाग के एलसीबी पथक द्वारा जिला स्तर के लिए की गई। कार्रवाई की सुखसुखाहट नहीं लगे इसकी खबरदारी ली गई थी। अभी तहसीलदार सतीश मसाड़ के मार्गदर्शन में तहसील विभाग की कार्रवाई जारी है।
कल दोपहर में तीन बजे किए गई कार्रवाई में रेती माफिया टोली के तीन पोलकेन, उनतीस टिप्पर साथ ही रेती उत्खनन करते हेतु उपयोग में लाने वाली छह बोट इत्यादि सामग्री जब्त की गई है। इस कार्रवाई में रेत माफिया पर दंडात्मक कार्रवाई किए जाने की पुष्टि है। महसूल विभाग के अधिकारियों को कार्रवाई के अधिकार दिए गए हैं। उक्त कार्रवाई की किसी को भी भनक न लगे इसकी भरपूर कोशिश की गई थी। इस मुहिम में हिंगनघाट के उप विभागीय पुलिस अधिकारी दिनेश कदम, वडनेर के थानेदार मिश्रा, हिंगनघाट तहसीलदार सतीश मसाड़ और उनके दल के कर्मचारी शामिल थे। इस रेती घाट से कई बार अवैध उत्खनन किया जा रहा है, लेकिन इसमें हिंगनघाट उप विभाग के कुछ बड़े राजनीतिक नेताओं की भागीदारी बताई जाती है। इस अवैध उत्खनन करने वाले रेत माफिया ने वन विभाग के अधिकार क्षेत्र में आने वाले जमीन पर भी बड़े प्रमाण में अवैध मार्ग की निर्मित की है। वन विभाग के क्षेत्र के अनेक पेड़ों की कत्ल की गई है और इसी मार्ग से दिन रात अवैध वाहतुक करके रेत की चोरी की जाती है। कल अचानक हुई इस कार्रवाई से रेत माफिया के तंबू में दहशत फैल गई है। घटनास्थल पर कार्रवाई करने आए अधिकारियों को मैनेज करने के लिए राजकीय नेता ने युद्ध स्तर पर प्रयास करने की चर्चा है। उक्त कार्रवाई के आगे की जांच के अधिकार आखिर महसूल विभाग के अधिकारियों को देने से अब ये मामला क्या रंग लाता है, इस ओर सबकी निगाहें टिकी हुई है। इस प्रकरण में अभी तहसीलदार सतीश मासाड़ के मार्गदर्शन में महसूल विभाग की टीम चोरी हुए उत्खनन का मोज माफ कर रही है। Bureau report, BCN news.